जरूर अटैच करवाएं, उनको सब्सक्राइब कराएं और उनको लगातार कंटिन्यू 15-20 मिनट का टॉपिक आप देकर कि किस तरह से रोज सुबह लोग वो अपनी अपनी जिंदगियां बदल सकते हैं इस पैनल के माध्यम से। क्योंकि जो वो बनना चाहते हैं, जो वो डायमंड बनना चाहते हैं, यूनिवर्सल क्राउन एम्बेसडर तक का सफर जाना चाहते हैं, रोज सुबह एक डायमंड जिन्होंने अपनी जर्नी पूरी तरह से सक्सेसफुल की है, उस सक्सेसफुल जर्नी को सुबह साढ़े छह बजे से साढ़े सात बजे के बीच जब वो अपने दिमाग में इंस्टॉल करेंगे उन विचारों को, दैट डेफिनेटली उसकी जिंदगी में बदलाव आएगा ही आएगा। इंसान की जिंदगी उसके विचारों से बदलती है और इनपुट जब तक नहीं जाता है तब तक आउटपुट के भी चांस बहुत कम होते हैं। वादा करना और वादा निभाना आज का टॉपिक है, crux of leadership in direct selling. वादा करना और उसको निभाना। जैसा कि ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक अपने आप में बहुत कुछ बयां करता है। वादा करना तो दुनिया जानती है, रोज लोग वादा करते हैं, सुबह से लेकर शाम तक वादों की भरमार होती है, लेकिन कितने वादे पूरे होते हैं, कितने वादे पूरे नहीं होते, ये तो वक्त तय करता है। आदमी की इंटीग्रिटी तय करती है, आदमी का कमिटमेंट तय करता है। आज उन सिद्धांतों के सामने मैं पूरा एक एक स्टेप के ऊपर मैंने 2005 में जब मैं आया था, 2006 से लेके और 2024 तक की जर्नी आपकी मेरी अगले पॉइंटों में दिखाई देगी। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर इन्होंने रिकॉर्ड बनाए, यस हमने रिकॉर्ड बनाए, और जो रिकॉर्ड बनाए हैं वो तो अभी ट्रेलर है, असली रिकॉर्ड बनाना अभी बाकी है। अभी जितने तक, अभी तक जितने भी आ, रिकॉर्ड बने हैं, चाहे वो हमारे रिकॉर्ड बने हो, हमारी टीम के लीडर्स ने रिकॉर्ड बनाए हो, अभी तो असली शान और असली खेल इस इंडस्ट्री का शुरू होने जा रहा है, क्योंकि अभी तो भारत सरकार ने इसको मान्यता दी है, अभी तो गवर्नमेंट ने गाइडलाइन के साथ साथ कानून तैयार किया है। असली मजा तो अभी इस काम को करने में आने वाला है। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, आप तैयार हो जाइए, डायरी पेन लेके बैठिए। हर उस डायरेक्ट सेलिंग के इंडस्ट्री के हर उस डायरेक्ट सेलर से आज मैं बात करूंगा और हर उस बंदे से मैं बात करूंगा जो सच में अपनी जिंदगी में टॉप लेवल की कामयाबी लेना चाहता है। मैं उस आदमी से बात करूंगा जिसके सपने हैं, मैं उस लीडर से बात करूंगा जो सच में इस इंडस्ट्री के बारे में जानकर या ना जानकर आप आज यहां एंट्री हुआ है और आने वाले वक्त में आज उसका क्या सपना है मैं नहीं जानता हूं, लेकिन आने वाले वक्त में वो क्या-क्या ड्रीम देखना चाहता है और अपने हर सपने को देखकर पूरा कैसे करता है, उस टॉपिक को, ये जो आज का टॉपिक है, उन बातों से ये सीधा रिलेट होगा। आप देखेंगे कि आपका हर सपना हर एक लाइन के साथ अटैच है। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, थोड़ा सा टफ रहेगा ये टॉपिक, थोड़ा सा कुछ लोगों को समझ नहीं आएगा, हो सकता है थोड़ा सा आपको लगे अरे बाबा इतना कुछ करना पड़ता है क्या? तो भाई साहब कामयाबी जो है, आप एक बार उस कामयाबी को भी देखिए। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में आप उन सपनों को लिखते हैं, उन सपनों को पूरा करने के लिए इस बिजनेस में आते हैं जहां पर दस पीढ़ियों ने कभी सोचा नहीं और आने वाले दस पीढ़ियों में कभी कोई सोच नहीं सकता। ऐसे बड़े बड़े सपने जब आप यहां पर आए हैं, देखने के लिए आए हैं, उनको पूरा करने के लिए आए हैं, तो कमिटमेंट भी आपका पूरा लेने वाला है। आप इस बिजनेस में दस हजार रुपए कमाने आए हैं तो आप इस बिजनेस को नहीं कर पाए। ये जो बिजनेस है <coughs> ये लोगों का व्यापार है, यहां पर लोगों का नेटवर्क बनता है, टीम बनती है, और ना कि सिर्फ यहां पर आप एक एम्प्लॉयमेंट देने के लिए आते हैं, यहां पर जो काम करने आप आए हैं, जिस काम को अचीव करने के लिए आए हैं, जिन सपनों को अचीव करने के लिए आप आए हैं, सेम वही सपने आपके टीम के लीडर्स भी पूरा करना चाहते हैं। यानी कि यहां पर मिलियंस और बिलियंस लोगों की लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया जाता है। तो ट्रांसफॉर्म करने में किन किन पॉइंटों का ध्यान रखना है, आइए चलते हैं और मिलते हैं। सबसे पहले effort and courage are not enough without purpose and direction. सबसे इंपॉर्टेंट, आप आगे अपने वादे निभाना चाहते हैं और वादे करना चाहते हैं और इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो सबसे पहला टॉपिक है आपका इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ने का पर्पज का होना बहुत जरूरी है। आपकी डायरेक्शन आपको पता होनी चाहिए कि मेरी दिशा क्या है, किस दिशा में मुझे आगे बढ़ना है, मुझे क्या अचीव करना है, किस तरह की जिंदगी मुझे चाहिए, किस तरह की पर्सनालिटी मुझे चाहिए, किस तरह का मैं लाइफ जीना चाहता हूं, वर्ल्ड टूर करना चाहता हूं। इस, इस, इस जिंदगी में मैं आया हूं तो बाकी जो जानवर काम जो जानवर करते हैं, खाने का, पीने का और बाकी जो चीजें हैं, वो जानवरों से अलग मैं क्या कर सकता हूं। परमपिता परमेश्वर ने जो मानव जीवन दिया है, इस मानव जीवन में मैं अलग क्या कर सकता हूं। उस अलग करने में शायद आपके किसी अपलाइन ने आपको जिंदगी दिखाया होगा, दुनिया दिखाया होगा, जिस दुनिया को आप देखना चाहते थे बचपन से। आप जितने भी लोग मेरी आज इस ट्रेनिंग को सुन रहे हैं, जितने भी लोग आज मेरे इस प्रोग्राम को देख पा रहे हैं, हंड्रेड वन परसेंट आप ड्रीमर हैं। यदि आप ड्रीमर नहीं होते तो आज इस पैनल के ऊपर आप बैठे नहीं होते। आपकी जिंदगी में जिसने भी आपके सपने जगाए हैं वो आपका सबसे बड़ा हितैषी इंसान है। उस इंसान का शुक्रिया अदा करना हर पल। लेकिन मेरे दोस्त, अब आपके वो सपने पूरे कैसे होंगे और इस इंडस्ट्री में कौन कौन से वो वादे हैं, कौन कौन से वो नियम है लीडरशिप के, जिनको आज समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए मिलकर, पर्पज आपका क्लियर है, डायरेक्शन आपकी क्लियर है, अब हमको उस पर्पज के ऊपर और उस डायरेक्शन के ऊपर किन किन चीजों का ध्यान देना है, आइए हम मिलकर बात करते हैं। स्वागत है आपका आज के इस पॉइंट के अंदर। और ये जो पॉइंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस पॉइंट में मैं आपके साथ चलूंगा। अगले एक घंटे की लगभग जर्नी है मेरी आपके साथ। इस जर्नी में हम बहुत सारी बातें करेंगे, बहुत सारा डिस्कशन हम करेंगे और डिस्कशन मैं आपसे करूं, थोड़ा सा मुझे डिस्प्ले में चैलेंज आ रहा है, इसलिए मैं एक बार दोबारा से आपको इंटरप्ट कर रहा हूं। एक मिनट रुकिए।
यस, बहुत बढ़िया। तो चलिए सर, सबसे पहले हम शुरू करते हैं। पहला जो पॉइंट आता है वो आता है कि जब आप काम करना शुरू करते हैं, तो मैंने ये देखा कि जब मैं 2005 में इस बिजनेस में आया और श्री हरिशंकर साहब और श्री टिकेंद्र चौधरी साहब ने जब मुझे इस इंडस्ट्री में डाला, तो वहां पर मेरे को जो सबसे पहली बात समाई थी वो ये समाई थी कि आप इस बिजनेस में आए हैं, जब तक आपका समर्पण इस इंडस्ट्री में नहीं लगेगा, जब तक आपका समर्पण आपके उन सपनों में नहीं लगेगा, क्योंकि सपने यदि आपके बड़े हैं तो पहला नियम मुझे यह बताया था कि यहां पर आपको कोच भी मिलेंगे, यहां पर आपको मार्गदर्शन देने वाले लोग भी मिलेंगे, आपको गुरु लोग भी मिलेंगे, आपको कदम कदम पर ज्ञान देने वाले लोग भी मिलेंगे, आपको पूरी नॉलेज देने वाले लोग भी मिलेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी यदि आपको अपने हर सपने को पूरा करना है तो उसमें सबसे ज्यादा योगदान यदि किसी का रहने वाला है, सबसे ज्यादा यदि हिम्मत लगने वाली है, सबसे ज्यादा काम यदि लगना है, सबसे ज्यादा समर्पण यदि किसी का लगना है, तो सपने आपके हैं तो समर्पण भी आपका लगेगा, हार्ड वर्क भी आपका लगेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट जो काम है वो है, आज आप कुछ नहीं जानते लेकिन समर्पण और कड़ी मेहनत के साथ यदि आप काम करना शुरू करते हैं तो पसीने जब आप बहाएंगे तो वहां से आपका परफेक्शन शुरू होता है। आपको सबसे पहले वादा करना है, जब आप इस बिजनेस में आए हैं, आप इस इंडस्ट्री में आए हैं, तो सबसे पहले आपको अपने आप से यह वादा करना है कि जिस इंडस्ट्री में मैं एंट्री हुआ हूं, इस इंडस्ट्री के प्रति मैं समर्पित रहूंगा। और दुनिया ने डॉक्टर बनता है, कोई भी डॉक्टर बनता है कामयाब डॉक्टर, तो वो डॉक्टरी के अपना जो डिपार्टमेंट है उस डिपार्टमेंट के प्रति पूरा समर्पण देता है, पूरा कमिटमेंट देता है और डॉक्टर का जो रोल है वो रोल अदा करता है। कोई एडवोकेट बनता है, एडवोकेट अपना जिम्मेदारी निभाता है, टीचर बनता है, टीचर अपना जिम्मेदारी निभाता है, इंजीनियर बनता है तो इंजीनियर अपना जिम्मेदारी निभाता है। आप यदि एक नेटवर्कर हैं और आप इस डायरेक्ट सेलिंग के अंदर आप आगे हैं, आगे हैं और आप यहां से इतिहास बनाना चाहते हैं, तो सबसे पहले इतिहास आप बनाने वाले हैं, तो डेडिकेशन और कड़ी मेहनत भी आपकी लगेगी। पहला नियम। यहां पर आप कई बार मैं देखता हूं बहुत सारे लोगों को पिछले 19 सालों में मैंने देखा, थोड़ा सा कुछ किसी ने बोला नहीं, थोड़ा सा कुछ थोड़ा डांटा नहीं, थोड़ा सा आदमी को लाइन पे लाने के लिए खिंचाई करी नहीं, वो नाराज हो जाता है। वो आदमी फोन उठाना बंद कर देता है, काम करना बंद कर देता है, उसकी बुराइयां करना शुरू कर देता है। अरे मेरे दोस्त, जिंदगी में याद रखना, तीन लोगों की कभी भी डांट का, लड़ाई का, झगड़े का, कुछ बातों का बुरा नहीं मानना लाइफ में। एक आपके माँ बाप और एक आपका गुरु। गुरु बोले तो जो आपको इस बिजनेस के अंदर आगे बढ़ते हुए देखना चाहता है, यदि वो आपको कुछ भी डांटता है, नाराज होते हैं आप उससे, मन भारी होता है, मन भारी मत करिए। आपको वहां पर अपनी क्वालिटी को डेवलप करने की जरूरत है। वो जो काम के लिए डांटा जा रहा है, एक कुम्हार होता है, वो मटका जब तैयार करता है तो अंदर एक हाथ डालता है और ऊपर से फिर उसकी एकदम प्रेशर देता है उसके ऊपर, उसके अंदर जो शेप तैयार होती है वो बिना हिलाए डुलाए शेप तैयार नहीं होती। तो आपको सबसे पहला काम करना है कि मुझे डेडिकेशन के साथ और कड़ी मेहनत के साथ मैं इस industry में लगातार आपको ये वादा करना है, आपको ये कमिटमेंट करना है। और ये कमिटमेंट बहुत सारे लोग बोलते हैं कब तक करना है। मैंने ये कमिटमेंट सन 2006 में किया था श्री टिकेंद्र चौधरी साहब को, हरिशंकर साहब को और मेरे गुरु श्री देवेंद्र शर्मा साहब को। जब मेरे को वो एक वर्कशॉप में लेके गए थे और उस वर्कशॉप को श्री संजय जैन साहब ने, श्री Narsi Grewal साहब ने ऑर्गेनाइज किया था। उस वर्कशॉप में मैंने वादा किया था कि मैं हिस्ट्री क्रिएट करूँगा और हिस्ट्री के अंदर मेरा डेडिकेशन और मेरा हार्डवर्क आप मरते दम तक देखेंगे। 19 साल से मेरा एक भी सिंगल अपलाइन ऐसा नहीं होगा जो ये नहीं बोलेगा कि YOGESH YADAV ने मेहनत नहीं किया। YOGESH YADAV ने एक सिंगल डे ऐसा नहीं हो जिसके अंदर मैंने कड़ी मेहनत नहीं किया। 19 सालों के अंदर कितनी कंपनियाँ आई, कितने लोग आए, कितने सारे लोगों ने डाइवर्ट करने की कोशिश की, लेकिन मेरे दोस्त ना हमारे समर्पण में कोई कमी रही और ना ही हमारे हार्डवर्क में कमी रही। छह महीने में छह बार आदमी का समर्पण चेंज होता है, एक साल में बारह बार चेंज होता है। हार्डवर्क तीन सौ पैंसठ दिन में आदमी यह सोचता है कल मैंने मेहनत किया तो आज थोड़ा रिलैक्स कर लेता हूँ। इस तरह से सपने पूरे नहीं होंगे। आप एक लीडर हैं तो लीडर होने के नाते आपको वादा करना है कि मैं लाइफ टाइम समर्पित रहूँगा system के प्रति, समर्पित रहूँगा इस industry के प्रति, समर्पित रहूँगा उन गुरुओं के प्रति, समर्पित रहूँगा हर उस नियम और सिद्धांत के प्रति जो मुझे टॉप पर लेकर जाएगा। उस नियम को मैं किसी भी कीमत के ऊपर फॉलो करूँगा। ये आपका कमिटमेंट, ये आपका समर्पण और ये आपका हार्डवर्क, ये किसी भी कीमत पर लगेगा। नंबर दो, रेस्पेक्ट और इक्वलिटी। दूसरा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक आया जिसके ऊपर ये सारे टॉपिक मैंने बनाए हैं, एक एक टॉपिक मैंने पूरी रात लगभग सुबह साढ़े चार बजे मैं सोया हूँ और पूरी रात मैंने ये डिसाइड किया कि मुझे आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक में मैं कोई किताबी ज्ञान नहीं दूँगा। और ये मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम रही है कि मेरे से कभी भी किताबी ज्ञान नहीं दिया जाता। मैं कोई भी चीज जब देखता हूँ तो मैं उसको अपने साथ अटैच करता हूँ। मैंने रेस्पेक्ट दिया कि नहीं दिया, मैंने समानता का व्यवहार किया कि नहीं किया। मेरे को बताया गया एक लीडर आप हैं और आप आने वाले वक्त में हजारों लाखों लोगों का नेटवर्क आप बनाएँगे। तो सबसे पहली बात, आपकी जिंदगी में लोग आएँगे। लोग आएँगे मतलब आपकी जो दुनिया है वो लोग हैं। आज मेरे बच्चा है, मेरी बीवी है, मेरा परिवार है, मेरे दोस्त है, हर मेरे जो जिंदगी से जुड़ा हुआ है, हर आदमी ये जानता है कि मैंने उनसे अलग कभी भी ना अपने टीम लोगों को समझा, कभी भी ना मैंने अपनी लीडर्स की जो टीम है, टॉप लीडरशिप है, इवन कोई बंदा कल ज्वाइन हुआ है, उस इंसान की दिल में भी और उस इंसान के प्रति मेरे मन में कभी भी कोई इस तरह का असमानता का व्यवहार आज तक नहीं आया। क्योंकि मैं एक बात जानता हूं, मुझे मेरे गुरु ने एक बात समझाया था कि इस industry में जितने भी लोग आपके साथ आएंगे और वो जो एक सेल भेजेंगे, same commission same pay out उस आदमी के द्वारा आता है और सेम जो आपका बहुत ही क्लोज नियर डियर है उस आदमी से आता है। आपको ये वादा करना है कि मैं हर लीडर का, हर आने वाले एसोसिएट का मैं सम्मान करूंगा। इसके बावजूद कि हर लीडर अलग अलग कैटेगरी का होगा, इसके बावजूद हर लीडर की अलग अलग पर्सनैलिटी होगी, इसके बावजूद लोग आपकी बुराइयां करेंगे, इसके बावजूद बहुत सारी बातें आपके बारे में करेंगे। जब जब आपकी बातें हों तो वहां पर आप यह समझिए कि आपको ऊपर उठाने में उन जो कड़ी बातें हैं जो कहीं ना कहीं आपके कानों में आती हैं, वहां से मेरे दोस्त आपके अंदर पावर आएगा, आप उसके ऊपर काम कर पाएंगे। जब भी आपकी बुराई हो तो वहां लीडर से नाराज मत होइए। जब भी आपकी बुराई हो, एक मिनट के लिए आपको तकलीफ जरूर होता है। मेरे को भी बहुत बार तकलीफ हुआ जब मेरे बारे में लोगों को, लोग ये बोल रहे थे, लीडर ये बोल रहे थे, टीम लीडर ये बोल रहे थे, तकलीफ जरूर हुआ, लेकिन हमने उस पर काम किया और काम इतना दमदार किया कि किसी भी कीमत के ऊपर वही लोग आने वाले वक्त में चीजों को फॉलो करेंगे और आगे टॉप लेवल के ऊपर काम करके वो लोग जाएंगे। तो आपको हमेशा ध्यान देना है, ये वादा करना है कि हर लीडर का मैं सम्मान करूंगा। आप याद करिए और दे, आप देखिए जिस तरह की आपकी एक्सपेक्टेशन होती है, आप लीडर से जो एक्सपेक्ट करते हैं, टीम लीडर से आप एक्सपेक्ट करते हैं, आप अपने अपलाइन से एक्सपेक्ट करते हैं, और जब वो एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होती उस वक्त आपके इमोशंस किस दिशा में जाते हैं आप चेक करिए। यदि आपके इमोशन चेंज हो रहे हैं, यदि आपके अंदर एक भाव चेंज हो रहा है, बार बार आपका भाव बदल रहा है, आज उस अपलाइन के पास बैठ गए, कल उस अपलाइन के पास बैठ गए, परसों उसके पास बैठ गए, उन दो की बुराई कर रहे हैं, फिर उसके पास बैठ गए, उन तीन की बुराई कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आप एक सम्माननीय इंसान नहीं है और आपकी ये जो क्वालिटी है, इस क्वालिटी की वजह से आप आने वाले वक्त में अपलाइन और टीम दोनों जगह से आप चोट खाएंगे। तो आपको ये विशेष ध्यान देना है और ये वादा करना है, मैं अपने हर अपलाइन का, हर आदमी का, हर लीडर का, आपके टीम के हर एसोसिएट का मैं सम्मान करूंगा और समानता का व्यवहार करूंगा। मेरे व्यवहार में कभी भी किसी भी तरह का कोई भी बदलाव नहीं होगा। यह आपको वादा करना है और यह वादा दो साल के लिए नहीं करना है, पांच साल के लिए नहीं करना है, बीस साल के लिए नहीं करना है। आपको यह ध्यान देना है, हर इंसान एक आत्मा है, परमपिता परमेश्वर का निवास है उसमें, तो हमको लगातार उनका सम्मान करना है और लगातार उनके साथ आगे बढ़ना है और साथ मिलकर काम करना है। तीसरा इसमें टॉपिक मैंने लिखा कि क्या ऐसी चीज है जिसकी वजह से बड़े बड़े रिकॉर्ड बनाए।
क्या ऐसी चीज है जिससे लगातार चर्चे और पर्चे में हम लोग रहे? कारण क्या था? किसी भी लीडर को आप उठाकर देखेंगे, किसी भी लीडर को, मैं सिर्फ मेरी बात नहीं कर रहा हूं, आप कागज पेन पे लिखें कि मैं इस लीडर को दमदार मानता हूं, उस दमदार आदमी का नाम लिखिए और उसके नीचे आप फीचर लिखेंगे तो उस आदमी के नीचे ये एक एक पॉइंट जो मैं बताने वाला हूं, ये एक एक पॉइंट उसके नीचे लिखेंगे आप, आप ऑटोमेटिक लिखेंगे। तो सबसे बड़ा जो मेरी जिंदगी में, क्योंकि मैं आपको ज्ञान नहीं दे रहा हूं, मैं आपको जो चीज मैंने करी है, जिसकी वजह से मैं यहां तक पहुंचा हूं, जिसकी वजह से जो सम्मान मिला है और जो लोग आज रेस्पेक्ट देते हैं, कारण क्या है? महागुरु जी ने मुझे बताया था कि आपको रिलेट करना है अपने आप से, किस तरह से आपने क्या किया और कौन कौन सी ऐसी चीजें थी जो आपने निभाई है। तो उसमें मैंने देखा कि मेरी अकाउंटेबिलिटी और मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हैं <clears throat> जिसकी वजह से मुझे पावरफुल पावर दिया गया, मुझे पावरफुल बनाया। इन दो चीजों ने मुझे पावरफुल बनाया। सच में यदि आप टॉप लेवल के लीडर बनना चाहते हैं, आपके गुरु लोगों का, आपके अपलाइन का, सबका आपको रेस्पेक्ट मिलेगा, सबका आपको साथ मिलेगा, लेकिन उस पर आपको एक्सपेक्टेशन ज्यादा नहीं करनी है। एक्सपेक्टेशन आपको कहां करनी है? एक्सपेक्टेशन आपको अपने आप से करनी है कि मैं अपनी कामयाबी का जिम्मेदार भी मैं हूं और उसकी जवाबदेही भी मेरी है। जवाबदेही मेरी रहेगी मेरी कामयाबी में। और बार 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 हर लीडर के मुंह से आपने सुना होगा कि यदि आपको बड़ी सक्सेस चाहिए, टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप बड़े लीडर बनना चाहते हैं, जिम्मेदारी लीजिए। ये जिम्मेदारी लेना और जिम्मेदारी को लगातार मेंटेन करना। कुछ लोगों को बड़ी शिकायत रहती है, सर हमको जिम्मेदारी नहीं दी, सर आप हमें जिम्मेदारी नहीं दे रहे, सर आप हमको जिम्मे लीडर को जिम्मेदारी, हमारा अपलाइन हमें जिम्मेदारी नहीं देता। मैं आप सभी लोगों को यह बता देता हूं और उस पर स्पष्टीकरण दे देता हूं, जिम्मेदारी कभी भी दी नहीं जाती है मेरे दोस्त, जिम्मेदारी ली जाती है और जिम्मेदारी लेकर फिर उसकी जवाबदेही, उसकी अकाउंटेबिलिटी। आपने जिम्मेदारी ली कि मैं अपना वेन्यू चलाऊंगा, आपने जिम्मेदारी ली मैं अपनी टीम के एक एक लीडर को पकड़ पकड़ के कोर बनाऊंगा, आपने जिम्मेदारी ली कि मैं किसी भी कीमत के ऊपर थ्री कार्डिनल रूल को फॉलो करूंगा, आपने जिम्मेदारी ली मैं थ्री पावर्स का इस्तेमाल करूंगा। तो वो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वो जिम्मेदारी का पार्ट है। जिम्मेदारी का पार्ट एक अपने आप में एक मिसाल है और उसके ऊपर लगातार चलना होता है और लगातार चलना है, लाइफ टाइम चलना है। तो आपकी जवाबदेही और आपका रेस्पॉन्सिबिलिटी ये आपको लेना है अपनी कामयाबी के लिए। बहुत सारे लीडर टाइम दिया पहुंचे नहीं, कोई कार बात हो गई, नाराज हो जाते हैं। क्यों है भाई? बोला सर उसने टाइम दिया था आया नहीं वो। अरे उसने टाइम दिया था आया नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन उस दिन आपके पास भी तो मौका है उस मीटिंग को लेने का, उस ट्रेनिंग को लेने का। आप ट्रेनिंग लीजिए, वहां की जिम्मेदारी लीजिए, रेस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, और जो मीटिंग जैसी होने वाली थी उसी तरह की मीटिंग को आप हैंडल करेंगे। अपने आप से वादा करिए, आप कहां से कमजोर हैं, अपने आप को पावर दीजिए, अपने आप पे भरोसा करिए, रेस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए। इस उन्नीस सालों के अंदर मेरे गुरु ने मुझे जो बोला, वो तो मैंने किया ही किया, लेकिन मैंने हमेशा अपने आप को एक कमांड दिया कि जो काम कोई नहीं कर सकेगा चला उस काम को YOGESH YADAV कर कर दिखाएगा। ये आप रेस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, यहाँ पर किसी का टैग नहीं लगने वाला है, ये टैग आपको अपने ऊपर लगाना है। आप जब सुबह मिरर के सामने हो, वहाँ पर आप अपने आप को किन शब्दों के इस्तेमाल करते हैं, आप अपने बारे में आप क्या जानते हैं, आप अपने बारे में आप क्या बोलते हैं, आप अपने आप को क्या देखते हैं। दो बात आपको यहाँ पर समझनी है। आपको यदि दमदार काम करना है तो अपने मिरर के सामने जाके रोज अपने आप को दमदार बनाइए, दमदार मानिए कि मैं दमदार हूँ, मैं पावरफुल हूँ, मैं जिम्मेदार हूँ, मेरी जवाबदेही है और मैं अपनी जिंदगी को टॉप लेवल पर लेकर जाने की जिम्मेदारी लेता हूँ और मैं अपने आप से वादा करता हूँ और इस वादे को मैं हमेशा निभाऊँगा। 19 सालों के अंदर यदि कोई टारगेट नहीं हुए, यदि बड़ी इनकम नहीं आई, यदि मेरे बड़े ट-, ट-, चेक नहीं बने, मैंने आज तक, आज तक मैंने कभी मेरे सीनियर अपलाइनों के ऊपर या कोई भी आदमी ये नहीं बोल सकता कि आज मेरे पास 2 लाख रुपए की कैपिंग नहीं पहुँची तो उसका जिम्मेदार मेरा अपलाइन है। मैं यदि बड़ी गाड़ी नहीं ले पाया तो उसका जिम्मेदार मेरा अपलाइन है। मेरी यदि टीम नहीं बनी तो उसका जिम्मेदार मेरा अपलाइन है। मेरा नेटवर्क 10 बार टूटा, मैंने कभी ये जिम्मे, ये, ये, आ, आरोप नहीं लगाया कि उसका जिम्मेदार मेरा अपलाइन है या मेरी टीम है, मेरा अपला-, टीम है। जिम्मेदार नहीं होता मेरे दोस्त। जब कोई चीज बनती है तो टूटती है, टूटती है तो दोबारा उसको कैसे बनाया जाए, क्योंकि दुनिया की टूटती है। असली जवाबदेही, आपका असली वचन कब निभाया जाता है और कब पता चलता है आप दमदार हो, कब पता चलता है आप पावरफुल हो, जब टीम टूटी दोबारा से फिर आप खड़ा कर पाते ही नहीं कर पाते। वो टीम, मुझे ऐसा लगता है वो टीम आपकी टूटी इसलिए कि ईश्वर चेक करना चाहता है कि आप एक दमदार लीडर हो, बड़े लीडर हो, भविष्य बनाना चाहते हो, जिंदगी बनाना चाहते हो, तो हम ये चेक करेंगे कि आप टूटने के बाद दोबारा खड़े हो पाते हो नहीं पाते हो। और जब टूटता है 70% भसोट हो जाते हैं वहीं पर, 70% दोबारा हिम्मत ही नहीं करते। तो फिर काय बात का वादा किया था, किस बात का वादा किया था कि टूट गया तो दोबारा बनाऊँगा मैं? और जब दोबारा बनाने की बात आई तो इतनी लंबी जीभ क्यों निकाल दी है? एक दूसरे के प्रति आ, किसी भी तरह का आ, जो है उनके दूसरे के ऊपर आरोप लगाना क्यों शुरू किया? लाइफ में लाइफ टाइम ऐसा नहीं है कि आपका टीम टूटेगा नहीं, ऐसा नहीं कि आज आपकी जो जिंदगी है वो सेम रहने वाली है। आपकी लाइफ में आने वाले वक्त में कुछ भी होगा, आपको यह वादा करना है कि मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूँ, अपने जीवन की जिम्मेदारी लेता हूँ, टीम लीडर्स की जिम्मेदारी लेता हूँ, मैं उनको डेवलप करूँगा, इस industry में मैं टॉप करूँगा। और इस industry के ऊपर यदि कल को कोई भी रत्न दिया गया, चाहे वो भारत रत्न दिया जाए, चाहे industry का रत्न दिया जाए, उन रत्नों में मेरा नाम होगा ही होगा। ये वादा करिए और आने वाले वक्त में फिर आप दमदारी के साथ जवाबदेही लीजिए और जिम्मेदारी लीजिए। अपना अपलाइन से ये मत बोलिए कि मेरे नीचे डाल कितने रहे हो। आप अपने अपलाइन से ये पूछिए कि सर अभी तक जो मैंने जिम्मेदारी ली है, अब आप मुझे बताइए अब मैं और क्या ज़िम्मेदारी लूँ, और मुझे क्या करना है, और मुझे क्या करना है, और मुझे क्या करना है, और मुझे क्या करना है। जब बार बार आप बोलेंगे मैं और क्या करूँ, और क्या करूँ, और क्या करूँ, आपके दिमाग के ना थोड़े स्क्रू ढीले होंगे और वहाँ से आप आगे बढ़ना शुरू होंगे। तो ये बात विशेष ध्यान देना है। इसके साथ लगातार मैंने एक बात और पाई, बहुत सारे लोग मौसम की तरह ना, मौसम के हिसाब से काम करते हैं। गर्मी आएँगी वो घुस जाएँगे वापस, सर्दी आएगी फिर घुस जाएँगे, थोड़ा मौसम ठीक होगा बाहर आ जाएँगे, थोड़ा सा चेक बनते दिखेंगे बाहर आ जाएँगे, जैसे ही चेक डाउन होंगे उनके जो भड़तू वाला बैंगन होता है ना, उस जैसी उनकी शक्ल हो जाती है। दो दो महीने के लिए गायब, तीन तीन महीने के लिए गायब, चार चार महीने के लिए गायब। फिर नीचे से थोड़ा माहौल बनता दिखेगा, कोई फ़ंक्शन आएगा, कोई मीटिंग आएगा, ये बरसाती मेंढक की तरह कुटर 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 करने लग जाते हैं। एक बात आपको यहाँ पर देनी है, मेरे को मेरे ग्रेट सर ने मुझे बताया था कि योगेश जी आने वाले वक्त में आप कोई चपरासी की नौकरी करने नहीं आए यहाँ पर, आप यहाँ पर कोई एक फोर्थ कैटेगरी के नौकरी जॉब करने नहीं आए यहाँ पर, यहाँ पर आप आए हैं डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में, और ये इंडस्ट्री आपके और आपके खानदान का इतिहास रच सकती है, और ये बात का भरोसा था। उसके बाद आज आप शुरू कर रहे हैं इस इंडस्ट्री को, या आपने इस जर्नी को शुरू कर दिया है, तो लेडीज एंड जेंटलमैन एक बात विशेष ध्यान दीजिए, आपकी जिंदगी में अप और डाउन हमेशा आएगा। आपकी जिंदगी में सुबह भी आएगी, दोपहर भी आएगी, शाम भी आएगी और रात भी आएगी। आज आप डिसाइड करिए कि आने वाले वक्त में मैं हर पल हर स्थिति में अपने सराउंडिंग में अपने माहौल को मैं बिगड़ने नहीं दूँगा। बहुत सारे लोगों को मैं क्या कहूँ, अपना माहौल वो खुद बिगाड़ते हैं। कोई परेशानी हो गई, डाउनलाइन से नेगेटिव बात करेंगे। थ्री कार्डिनल रूल में लिखा है, कोई भी नेगेटिव विचार आपके दिमाग में आया, कभी भी आपको अपनी डाउनलाइन से उसका डिस्कशन नहीं करना है। लेकिन कई जाके पंचायत करेंगे ही डाउनलाइन में, कई फेलियर अपलाइन जिनका काम चल नहीं रहा, उनका काम ही है दो लोगों को तीन लोगों को पकड़ पकड़ के पंचायत बिठाना, और वो सारे माहौल को अपने को खुद खराब करते हैं। अपना तो बिगाड़ते ही बिगाड़ते हैं, दूसरों का भी बिगाड़ते हैं। अब आपको यहां पर क्या करना है, क्योंकि ना तो बिगाड़ने वाले बंद होंगे और ना ही नेगेटिव लोग आना बंद होंगे और ना ही ये पंचायत बंद होंगी। ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, आपको तो आगे जाना है। तो हर स्थिति में यह ध्यान देना है, नंबर वन, आपको ज्यादा लोगों से कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना। लोग वही करेंगे जो उनको करना है। सवाल है कि आप अपनी जिंदगी में क्या करना चाहते हैं। पहली बात, आपका मकसद बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, बहुत दमदार होना चाहिए, और इस इंडस्ट्री के अंदर कोई भी रतन अवार्ड मिलेगा तो वो अवार्ड आपको मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा सोच के इस।
में जो भी माहौल होगा उस माहौल को क्रिएट करके रखना ये आपकी अपनी खुद की ज़िम्मेदारी है। आपके माहौल को बना के रखना, आपके माहौल को अच्छा रखना, हर स्थिति के अंदर आपके मानसिक विचारों को, आपके फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को, आपके काम को, आपकी ज़िम्मेदारी को ये किसी भी सूरत में डाइवर्ट नहीं होने देना है। ये आपको वादा करना है कि मैं आने वाले वक्त में इस इंडस्ट्री में टॉप पर जाऊँगा तो मैं अपने माहौल को लगातार मेंटेन करूँगा। वादा करिए अपने आप से कि मैं अपना माहौल बना के रखूँगा, अपनी टीम का माहौल बना के रखूँगा। मार्केट में कैसी भी स्थिति चलेंगी, दूसरी कंपनी आ गई, वो उड़ा ले गई, वो आया, वो उड़ा ले गया, कोई मामला बन गया, उल्टी सीधी कोई बात हो गई, गुरुजी बहुत दिक्कत हो गई सर, बहुत हिसाब किताब बिगड़ गया। अरे बिगड़ गया तो चिल्ला क्यों रहा है फिर? बिगड़ गया तो ठीक कर लेंगे, क्या दिक्कत है, हो जाएगा ठीक। माहौल का का नहीं बिगड़ता, किस इंडस्ट्री का नहीं बिगड़ता, किस डिपार्टमेंट का नहीं बिगड़ता। आप बड़ा आदमी बनने आए हो, आप इंडस्ट्री में टॉप करने आए हो, तो माहौल बनना और बिगड़ना ये चलता रहेगा। लेकिन सवाल है आप अपने इस माहौल को बना के रखेंगे या बिगड़े हुए माहौल में और ज़्यादा आप भी उसमें कूद के खराब करेंगे। तो आपको ज़िम्मेदारी किस चीज़ की लेनी है? लाइफ टाइम के लिए ज़िम्मेदारी लेनी है कि मैं अपनी टीम का, अपने सराउंडिंग का माहौल को बहुत ही हेल्दी और दमदार बना के रखूँगा। उसके बाद एक चीज़ और मेरे को समझ में आई कि क्या ऐसी बात है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग अकड़ू राम बन के या तो टीम उनको छोड़ के चली जाती है या लीडर अपनी टीम को छोड़ के चले जाते हैं। क्या ऐसा कारण है? तो उस कारण में मेरे को समझ में आया कि बहुत सारे लोगों को मैंने देखा, बहुत सारे मेरे साथ भी ये चैलेंजेस आए, लेकिन वहाँ पर जो मैंने सीखा और सीखने के बाद मैंने संकल्प लिया, मैं कभी भी बहुत बार मतलब कुछ लोग ना अड़ जाते हैं, तो आप ये ध्यान रखना, किसी भी पर्टिकुलर कोई नियम आपने बनाया, कोई नेटवर्किंग का नियम आपने बनाया, तो मेरे को एक बात समझ में आया कि यहाँ मैं किसी को सैलरी नहीं दे रहा हूँ या कोई आदमी मेरा नौकर नहीं है। लोग यहाँ पर अपनी इंडिविजुअल ज़िंदगी को लेके आते हैं, यहाँ पर वो लोग काम करते हैं, काम करेंगे तो उनको पैसा मिलेगा, नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगा। इस इंडस्ट्री में ये सारी जिम्मेदारियाँ लेंगी तो टॉप पर जाएँगे, नहीं लेंगे तो नहीं जाएँगे। उस स्थिति में मुझे थोड़ा सा लचीला रहना है, मुझे एक तरह से आ, अपने आप को मौसम के हिसाब से थोड़ा सा बदलना है। बहुत सारे लोग बदल नहीं पाते। <coughs> सिल्वर बन गया आदमी, गोल्ड बन गया, थोड़ा सा 200 लोगों का टीम बन गया, 500 लोगों का टीम बन गया, उसको लगता है मैं भगवान बन गया। अब वहाँ पर वो इतना अकड़ तैयार हो जाती है, उसमें बीस हज़ार रुपए हफ़्ता आया नहीं अभी, और अकड़ इतनी तैयार हो गई कि उसकी गर्दन ही नहीं झुकती है।
और चार लोगों ने उसको नमस्कार क्या किया, पैरों में धोख क्या खाया, फूल वगैरह क्या डले, उससे उसकी स्थिति मनोदशा बिगड़ जाती है। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं और वो बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ये ध्यान रखना। हमारे यहाँ पे एडिफिकेशन करना इस इंडस्ट्री का एक पार्ट है। एडिफिकेशन बोले तो हमारे सर आ रहे हैं, हमारे गुरुजी आ रहे हैं, हमारे महागुरुजी आ रहे हैं, और ये तो एकदम अन्नदाता है हमारे, और कितने जो लोगों की जिंदगियां बदल दी है इन्होंने, ये वो है, ये ये है, वो है। ये दुनिया भर का माहौल आपको मिलेगा, लाइफ टाइम मिलेगा। इस माहौल में मेरे गुरु ने मुझे बताया कि ये जो माहौल है ये बिजनेस का पार्ट है। एडिफिकेशन करके बिजनेस को तैयार किया जाता है। ये एक बिजनेस डेवलपमेंट की एक स्ट्रेटेजी है। एक्चुअल में सही मायने में ऐसा कुछ भी नहीं है कि वो जो फूल माला डली है आप इन्हें लोगों की जिंदगियों को बदला है। लोगों ने अपनी जिंदगियां बदली है, लोगों ने अपनी जिंदगी को डेवलप करने की जिम्मेदारियां ली है। बहुत सारे लोग इसको सच मान लेते हैं। तो आपको लाइफ टाइम ये याद रखना है, लाइफ टाइम किसी भी लेवल पर आप रहेंगे, आप फ्लेक्सी तभी रह पाएंगे, नहीं तो इतने फूल पड़ते हैं ना भाई यहां पर, इतने हाथ जोड़े जाते हैं ना, इतना आप ट्रेनिंग व्रेनिंगों में जाएंगे, इतना लोग रेस्पेक्ट देते हैं ना, उस सारे रेस्पेक्ट को उठा कर भगवान जी के चरणों में डाल दो, वो सब कुछ उसी का है। वो गाना नहीं है, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है। भैया किसकी कृपा से? सिस्टम की कृपा, कंपनी की कृपा, इस अपलाइन की कृपा, उन महान गुरु लोगों की कृपा, जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। इसको कभी भी ओरिजिनल मत मानना, ये नकली है, ये जैसे आता है इसी को जाने देना है। आप जैसे हैं, आपका जो नेचर है, आप उस नेचर के अकॉर्डिंग रहिए। लोग आते हैं आपकी जिंदगी में, लोग आपके साथ काम करेंगे, मिलकर काम करेंगे, उनके साथ जिम्मेदारी लीजिए, दमदारी से उनके साथ काम करिए। आपके भाई बहन, अपने परिवार के सदस्यों की तरह लोग आते हैं। आपका जो ओरिजिनल स्वरूप है आपको उसको छोड़ना नहीं है। ये गुरुजी महागुरुजी के चक्कर में और सिस्टम की जो आइडेंटिफिकेशन होती है, इस आइडेंटिफिकेशन में जितने लोग आए, सच बता रहा हूं, अच्छे अच्छे लेवल पे जाके उनकी ऐसी बैंड बजी ना, सच बता रहा हूं, आज मार्केट में जाने का उनका मन नहीं करता। और जब ये एकदम महागुरु जी बन के जब आदमी की ऐसी तैसी होती है, ये किसी का नहीं रहता, ये कहीं का नहीं रहता, ये ना किसी कंपनी में जा सकता, ना कहीं मार्केट में जा सकता। इसकी जो ठुकाई होती है टॉप लेवल की होती है। तो मेरे को ये समझ में आ गया था कोई महागुरु जी नहीं है भैया, ये सब कुछ एडिफिकेशन सिस्टम का पार्ट है, और सिस्टम का पार्ट है तब तक ठीक है। इसको जैसे ही दिल पे लिया, खेल शुरू हो जाता है। तो वादा करिए आप हमेशा लचीले रहेंगे और अनु अनुकूल रहेंगे, मौसम के हिसाब से आप चीजें चलेंगी, अलग अलग नेटवर्क में अलग अलग स्थितियां रहेंगी। कभी भी डंडा लेके और थानेदारी की तरह ये बिजनेस नहीं चलेगा, इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। उसके बाद आगे चलता है, एक ऐसी चीज जो स्टार्टिंग से स्टार्टिंग से मैंने लगातार कंटिन्यू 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 जिसको फॉलो किया। सिल्वर लेवल था मेरा, हमारी कंपनी के जनरल मैनेजर हैं मिस्टर नटराजन साहब। मैं सिल्वर लेवल के ऊपर जब था, मेरी जब मैं कंपनी में जाता था, मैं अपनी डायरी के अंदर सारे कंप्लेंट लिख के लेके जाता था, सारी कंप्लेंट ए टू जेड। मेरे नेटवर्क में क्या क्या चैलेंज आ रहा है, मेरे कौन से प्रोडक्ट में क्या हुआ, मेरी टीम के लीडर के साथ क्या हुआ, उसके साथ क्या हुआ, ये क्या हुआ, वो क्या हुआ। लीडर आप बनना चाहते हैं, दमदार लीडर आप बनना चाहते हैं, टॉप लेवल पर आप जाना चाहते हैं, एक काम को आप आज से अभी से करना शुरू करिए। आपकी टीम में कोई भी छोटी सी प्रॉब्लम हुई, आप उसका समाधान करिए, बस किसी भी सूरत में समाधान करिए। समाधान करना आपको सबसे टॉप लेवल पर लेकर जाएगा। प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड यदि आपने डेवलप कर लिया। अब इसमें एक सबसे बड़ी मजे की बात बताता हूं क्या है। बन जाओ पगला, काम करेगा अगला। मतलब टीम ने आपको प्रॉब्लम दी, टीम ने आपको कुछ बताया सर ये चैलेंज है, अब आप एक काम करो, बस उस प्रॉब्लम को उठा के ऊपर फेंक दो अपलाइन को। अपलाइन भी क्या करे, स्मार्ट काम बता रहा हूं आपको, बहुत बढ़िया। अपलाइन उससे ऊपर वाले को फेंक दे, बन जाओ पगला, काम करेगा अगला। जिंदगी में कभी भी इस इंडस्ट्री में आपको एक सम्मान नहीं मिलेगा, एक सम्मान लाइफ टाइम कभी नहीं मिलेगा। कब मिलेगा? जो समस्या आई है अपलाइन से पूछो कैसे, प्रॉब्लम को खत्म कर दो ऐसे, और काम कर दो एकदम सटासट। बस आपको जिम्मेदारी लेना है, पैसा कमाएंगे आप, प्रॉब्लम ठीक करेगा अपलाइन। क्यों भाई, क्यों? अपने को हाथों में मेहंदी लगी हुई है क्या, या अपने फोन के अंदर नंबर नहीं है डायल करने के लिए, कहां से प्रॉब्लम ठीक होगा? आप as a leader top level पर जाना चाहते हैं, किसी भी आप कंपनी में हैं, कहीं भी आप हैं, किसी भी जगह पर हैं, किसी भी प्रोफेशन में, आपको बहुत आसान काम है प्रॉब्लम को ऊपर भेजना। और लीडरशिप यदि आपको बनानी है, इंडस्ट्री में टॉप पर जाना है, प्रॉब्लम को खत्म आप करिए और अपने बंदे को फोन करके बताइए, टाइगर साहब आपने ये ये प्रॉब्लम बताया था, हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो गया है, बहुत बहुत बधाई हो आपको, चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं तेरे साथ हूं, घबराना नहीं। ये वादा करना है उसको। हर लीडर, लीडर का मतलब ही है वादा। आज एक लीडर है, आप वादा करते हैं कि मैं तेरे साथ खड़ा हूं, कोई समस्या आएगी मैं हूं। यही बात बोल के हम प्लान दिखाते हैं, यही बात बोल के बोलते हैं कि आज तो कुछ नहीं जानता, घबरा मत, सिस्टम तेरे साथ है, अपलाइन तेरे साथ है और मैं तेरे साथ हूं। पीपल ज्वाइन पीपल, लोग लोगों को ज्वाइन करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आप उनको वादा करते हैं। वादा तो करना बड़ा इजी है, आदमी मुंह उठा के रोज वादा करता है, उसको फिर लगातार उस वादे को निभाना ये एक जिम्मेदारी का काम है मेरे दोस्त। और ये वादे को निभाना, वादा पूरा करना, फिर वादा करना, वादे को पूरा करना, वादा करना, वादे को पूरा करना, लगातार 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 आपके कैरेक्टरशिप में आ जाना चाहिए। लोग जब आपका नाम ले तो ये हो जाना चाहिए कि बंदा उसके पास बात पहुंच गई है, अब हंड्रेड परसेंट समाधान निकलेगा।
समाधान सौ प्रतिशत होगा, ऐसा करके आपको अपनी पर्सनैलिटी तैयार करना है। उसके बाद फिर मैंने देखा, थोड़े और आगे चले तो मैंने लिखना शुरू किया कि और ऐसी क्या चीज है यार जो आदमी को वादा करना पड़ता है अपनी जिंदगी में। तो मेरे दोस्त, आप आगे जाएंगे तो जो जो भी आपके थ्री कार्डिनल रूल हैं, जो भी आपके थ्री पावर्स हैं, जो भी आपके एथिक्स और वैल्यूज है, जो हमारे लीडर्स, आपके अपलाइन, हमारे ग्रेट महागुरु जी लोग आप लोगों को अलग अलग वर्कशॉप में, अलग अलग ट्रेनिंगों में एथिक्स और वैल्यूज की बातें करते हैं। इस धरती पर जितने भी बड़े बड़े बिजनेस बने, वो बने इन सिद्धांतों को फॉलो करके, और वो बिजनेस जो टूटे वो एथिक्स और वैल्यूज को जब धराशायी किया गया तो वो नेटवर्क टूटे हैं, बड़े बड़े नेटवर्क टूटे हैं। तो आपको हमेशा नैतिकता और मूल्य, जो भी आपके एथिक्स और वैल्यूज हैं, जो नियम कानून बने हैं, जो बिजनेस के सिद्धांत बने हैं, उनके साथ आपको छेड़खानी नहीं करनी है, ये ध्यान रखना। अब वो नियम मैं यहां पर नहीं बताऊंगा, वो नियम <coughs> सॉरी वो नियम यहां बताने के लिए टाइम नहीं है, लेकिन आप समझिए आपके जो भी नेटवर्क मार्केटिंग में कामयाबी के नियम बने, जैसे पैसे का लेन देन नहीं करना, जैसे थ्री कार्डिनल रूल फॉलो करना, जैसे शराब को शामिल नहीं करना, जैसे किसी को गाली गलौच नहीं करना, जैसे किसी की इंटीग्रिटी को हट हर्ट नहीं करना, किसी की डिग्निटी को हर्ट नहीं करना, किसी को कुछ समझाना है तो अकेले में समझाना, तारीफ सबके सामने करना, ये एथिक्स हैं, वैल्यूज हैं, है ना। जिनके साथ आप काम कर रहे हैं उनके साथ बढ़िया पूरी ईमानदारी के साथ काम करना है, उनका शोषण नहीं करना, उनसे पैसा नहीं लेना, उनके घर में जाके उन्हीं के घर में उनकी बैंड बजाना, ये सब क्या है? ये नैतिकता और मूल्य के लेसन है। आपको टॉप पर जाना है, क्योंकि आप एक बात देखिए, आप टॉप पर जा रहे हैं पब्लिक के बीच से, और जब आप वहां पर पहुंचेंगे तो लोग यहां से ताली बजाने चाहिए, मुंह से गाली नहीं देनी चाहिए कि ये आदमी जो बैठा है ना वहां ऊपर, जो खड़ा हुआ है स्टेज के ऊपर, ये एक नंबर का बी फोर बंबई है, ये बोलने नहीं चाहिए वो लोग। वो बोलने चाहिए ये आदमी जो वहां पहुंचा है, मैं दिल से इसको सलाम करता हूं और ये वहां जाने के लायक था। ऐसे नैतिकता और मूल्य के ऊपर आप लगातार चलिए। ये मैंने एक एक पॉइंट लिखा है कि इस 19 साल के कैरियर में क्या क्या चीजें हुई है। दूसरा, बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं बिजनेस करना शुरू कर देते हैं, वो अपना व्यक्तिगत और व्यवसायिक यानी अपना लाइफ का और धंधे का बैलेंस नहीं बना पाते, जहां पर उनके लिए चैलेंज आना शुरू होता है। एक लीडर होने के नाते कल को आप कामयाबी लेंगे, टॉप लेवल पर जाएंगे, तो आप वो कामयाबी का जो जश्न है वो किसके साथ मनाने वाले हैं? अपनी फैमिली के साथ मनाने वाले हैं। बहुत सारे लोग वर्क एथिक्स में तो बहुत आगे चले जाते हैं, लेकिन अपनी फैमिली लाइफ को नहीं बना पाते। तो आपको ये बैलेंस बनाना सीखना है।
किसी भी सूरत में वादा करना अपने आप को, अपने आप से कि मैं अपनी पर्सनल और व्यक्तिगत जो लाइफ है उसका संतुलन बनाऊँगा। बहुत सारे लोग झुंझला जाते हैं, बहुत सारे लोग जब रिजल्ट नहीं आ रहा होता उस स्थिति में फैमिली के साथ उनका अलग ही व्यवहार होता है। और ऐसी स्थिति में जहाँ पर वो आत्माएँ जो घर में बैठी हुई है, वो आत्माएँ आपके कुछ अलग ही तरह की बातें सोच रही होती है आपके बारे में। आप बाहर मार्केट में टाई लगा के घूम रहे हो, है ना? तो अभी शुरुआत का एक दो साल ठीक है, चलेगा, चैलेंज है, क्योंकि वहाँ पर बैलेंस बना के थोड़ा आगे जाना है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ जैसे जैसे आपकी ग्रोथ बढ़ती जाती है वहाँ पर आप पर्सनल और अपना जो बिजनेस है उसका संतुलन बनाइए और संतुलन बना के अपने उस लाइफ में जिस लाइफ को आप एंजॉय करने के लिए आए थे उस लाइफ को आप एंजॉय करिए। इसका बैलेंस बनाना आपको सीखना है। ये चीजें कुछ तो डालनी है और कुछ चीजें आपको इनको नोट करिए, इनके ऊपर आपको काम करना है। और आने वाले वक्त में इन एक एक टॉपिक के ऊपर, जितने टॉपिक मैंने लिखे हैं आपको इसी पैनल के ऊपर मैं एक एक टॉपिक के ऊपर एक एक घंटा आपके पास लेके आऊँगा। एक एक टॉपिक के ऊपर एक एक घंटा का, जैसे यह है लाइफ वर्क और बैलेंस, व्यक्तिगत और व्यावसायिक संतुलन, इसके ऊपर पूरा एक घंटे के ऊपर हम बातें करेंगे। ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व एटीट्यूड, किस तरह की प्रॉब्लम है, क्या क्या उनको सॉल्व करना है, एक एक घंटे के ऊपर हम लोग बातें करेंगे। अब इन टॉपिकों को नोट करो, आपको इनके ऊपर काम करना है यदि आपको लीजेंड बनना है तो और टॉप के ऊपर पहुँचना है तो। उसके बाद में अगला जो टॉपिक था वो ये आया कि लगातार हमें काम करना है। अब आप सिल्वर बन गए, गोल्ड बन गए, पर्ल बन गए, टोपाज बन गए, यानी लगातार आपको अगले लेवल पर जाना है तो अपने मानसिक स्तर को डेवलप करना है। यदि आपने मानसिक स्तर डेवलप नहीं किया तो क्या होगा, आप रुक जाएँगे। आपके पास वही घिसे पिटे डायलॉग रहेंगे, आपके पास वही पानी की टंकी का कहानी कहानी रहेगा आपके पास। आपको हर लेवल पर अपने आप को इंप्रूव करना है, लगातार इंप्रूव करना है। आज आपकी भाषा कैसी है, <coughs> किस तरह के शब्द उसमें निकलते हैं, कोई बात नहीं। आज कैसा हो रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है, कल आपका लेवल बढ़ेगा, कल आप एक लीडरशिप के रूप में जा रहे हैं। लीडरशिप की गलतियों को माफ नहीं करती है पब्लिक। आम आदमी है गलती कर रहा है चलेगा, कोई बात नहीं, लेकिन आप you are a not a ordinary person, आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग हैं, लोग आपको रोल मॉडल मान रहे हैं, दुनिया आपको मतलब पता नहीं किस किस नाम से जानेगी। तो वहाँ पर आपको कंटिन्यू सुधार करना है। लगातार आप सुधार करने का वादा करिए और वचन दीजिए अपने आप को कि मैं किसी भी कीमत पर लगातार अपने आप को सुधारूँगा, लगातार अपनी आदतों में काम करूँगा, लगातार फील्ड के ऊपर पकड़ करूँगा, लगातार ये जो जो बातें बताई जा रही है इनके ऊपर मैं काम करके और आने वाले वक्त में इस इंडस्ट्री को मुझके ऊपर गर्व होगा और ये इंडस्ट्री का बड़े से बड़ा अवार्ड होगा, वो अवार्ड मैं अचीव करूँगा, किसी भी कीमत पर अचीव करूँगा। ये आपका लक्ष्य लगातार रहना चाहिए। ज्ञान और कौशल को साझा करना। बहुत सारा आ, एक टॉपिक और मेरे पास आया, आपने सब कुछ सीख लिया, आपने किताबें पढ़ी, दुनिया भर की ट्रेनिंग ली, सर की ट्रेनिंग लेके इस पैनल के ऊपर से आप आके रोज आप पॉइंट बना रहे हैं और अपने आप को डेवलप कर रहे हैं। सिर्फ यही काफी नहीं है, सिर्फ यही काफी नहीं है। आपने जो सीखा मैंने जो सीखा, मैंने अपनी टीम को सिखाया है। जो जो चीज मेरे पास आया, जो ट्रेनिंग मैंने लिया, कोई भी चीज मैंने अपने आप को अपग्रेड किया, वो ऐसा हुआ ही नहीं कि मैंने अपनी टीम को नहीं सिखाया और आने वाले टाइम के अंदर नहीं सिखाऊँगा, हंड्रेड परसेंट। कल किसका पता है, कल कौन रहे कौन नहीं रहे। ये ज्ञान है मेरे दोस्त, जो आपने सीखा अपनी टीम में सिखाइए। यहां पर अकेले स्मार्ट बनने का मौका नहीं है। आप लगातार अपनी टीम के एक एक लीडर को दमदारी के साथ उनको ज्ञान दीजिए, उनको स्किल अप करिए, और जब वो स्किल अप होंगे तो आपके चेहरे लगातार आपके नेटवर्क में अलग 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 जगह। हिंदुस्तान में आपको सिर्फ एक शहर पे राज नहीं करना है, आपको पूरे हिंदुस्तान में वर्ल्ड वाइज ये जो industry ग्रो करने वाली है, आपकी टीम और आप इस पूरे industry के अंदर छाएं, ऐसा आपको वादा अपने आप से करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो भी आप नॉलेज लेते हैं, अलग-अलग लेवल की जो नॉलेज है, आप अपने नेटवर्क में अलग-अलग लेवल के ऊपर आप उन लोगों को दीजिए। लोगों की लाइफ को ट्रांसफॉर्म करना आपका पर्पज होना चाहिए, लोगों की जिंदगी में बदलाव आना पर्पज होना चाहिए, और इसके लिए आपको वचन देना है और वादा करना है। उसके बाद एक चीज और मैंने देखी कि बहुत सारे लोग ईमानदारी और पारदर्शिता जो है ना वो नहीं रख पाते, मतलब अकाउंटेबिलिटी सही नहीं रख पाते, ईमानदारी से काम नहीं कर पाते, नंबर लेने में आगे रहेंगे, नंबर दिला दो कितने भी उनको, खट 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 नंबर लेंगे, काम कर रहा है कोई नंबर ले लेंगे खुद। नहीं मेरे दोस्त, आपकी ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। आपके लीडर ने किसी ने काम किया, आप उसका प्रमोशन करिए। आप ईमानदारी से, आपने इस industry में टॉप लेवल का काम करने का प्लान बनाया तो होता क्या है, गुरुजी ये करेंगे, गुरुजी इस बार इतने टारगेट होंगे, गुरुजी इस बार इतने लोगों के चेक बनेंगे, लेकिन खुद बंदा एक आदमी का चेक नहीं बनवा रहा, खुद मेहनत नहीं कर रहा एक आदमी के साथ, लेकिन जब बातें करने की बात आती है तो सबसे आगे बढ़ के रहता है। नहीं मेरे दोस्त, ट्रांसपेरेंसी बहुत स्ट्रांग रहनी चाहिए आपकी। आपने जो बोला वो आपने करके दिखाया, उठा के पकड़ पकड़ के सामने लाना है। यह आदमी है साहब जिसके साथ मैंने मेहनत किया, और बताने की जरूरत नहीं होगी, सब आपके सामने आएगा, घ-, घबराने की जरूरत नहीं है। तो आपको ये ध्यान देना है, लाइफ टाइम आपको ये वा-, वा-, वादा करना है अपने आप से कि मैं ईमानदारी से काम करूंगा, फील्ड में रहूंगा, मेहनत करूंगा। फील्ड में रहने वाला और ट्रांसपेरेंसी के साथ जो लीडर काम करेगा उसका काम कभी बंद हो ही नहीं सकता। बंद काम उसका इसलिए हो रहा है क्योंकि या तो वो फालतू के लपड़े में पड़ गया, या फिर उसने कहीं ना कहीं कार्डिनल रूल की धज्जियां उड़ाई है, या फिर कहीं ना कहीं वो गुरुजी या महागुरुजी बन गया, और वो जो ओरा था लंबा चौड़ा जो बोलते थे उसको उसने सच मान लिया और अब वो काम करना बंद कर दिया। ये लपड़ा हुआ है उसके साथ कहीं ना कहीं। तो अपनी ईमानदारी लगातार मेंटेन करनी है, लाइफ टाइम मुझे मेहनत करनी है, मैं करूंगा, लगातार मैं अपने आप को अपग्रेड करूंगा और ट्रांसपेरेंसी के साथ में करूंगा। लॉन्ग टर्म थिंकिंग, बहुत सारे लीडर छोटी सोच में फंस जाते हैं। एक मैंने टॉपिक लिखा रात को कि क्या ऐसा लपड़ा है जिसकी वजह से लोग खत्म होते हैं, तो मैंने देखा छोटे लोभ में फंस जाते हैं लोग। बहुत सारे ऐसे लीडर जिनको मैं यूनिवर्सल क्राउन एम्बेसडर लेवल पर देखता था, लेकिन लाख दो लाख रुपए के चक्कर में दूसरी कंपनी में फंस गए, है ना। वो ये दे रही है, वो ये दे रही है, वो ये दे रही है। अरे दुनिया क्या दे रही है, आपने अपने आप को डेवलप नहीं किया ना, कोई कुछ भी दे रहा होगा, कहीं भी कुछ नहीं होगा, मैं बोल रहा हूं कहीं कुछ नहीं होगा, कुछ भी दे रहा हो। अभी टारगेट दिया था कंपनी ने, पचास दिन का टारगेट दिया था, और भविष्य में ऐसा टारगेट कभी आएगा नहीं। जिनका टारगेट क्वालिफाई नहीं हुआ ना, वो वो भी टारगेट क्वालिफाई नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है सब कुछ करने से होने वाला है। तो हमको लंबा सोचना है, छोटे लोभ लालच में नहीं आ जाना। आपके साथ कोई काम कर रहा है, पैसे का लेन देन कर लिया, <clears throat> हजार रुपए ले लिया, है ना, पांच सौ रुपए ले लिया, अकाउंटेबिलिटी ठीक नहीं है, सामने वाला मांग नहीं रहा, वो आपसे रिश्ता खत्म नहीं करना। तुमको क्या लग रहा है कि सामने वाला भूल गया? अरे मेरे दोस्त, लंबा चलना है। कल को कोई भी आदमी जब स्टेज से आप बड़ी बड़ी बातें करे, आपके पास अपने बड़े बड़े अचीवमेंट होंगे, आपका बड़ा प्रभाव होगा, वहां पर वो आदमी ये नहीं बोलना चाहिए इस आदमी ने मेरा दो रुपया खाया है। मैं पूरे हिंदुस्तान के अंदर यूट्यूब लाइव चल रहा है, मैं ओपन चैलेंज के साथ एक आदमी हिंदुस्तान का आप खड़ा करके मेरे सामने रखें जो ये खड़ा होके बोले कि YOGESH YADAV को हमने पांच रुपया दिया था और इस आदमी ने पांच रुपया हमारा खाया। एक आदमी पूरे हिंदुस्तान में लाकर खड़ा कर देना आप, उसको उसी दिन से आज तक का पांच रुपया सैकड़े से मैं पैसा दूंगा। एक सिंगल आदमी, एक मेरी डाउनलाइन के आदमी को लाके खड़ा करना जो ये बोले कि YOGESH YADAV ने उससे, उस बंदे से पैसा मांगा और पैसा मांगा हो, और मेरे एक अपलाइन को आप खड़ा कर देना, मेरे इतने अपलाइन है, सभी लोग सुन रहे हैं, एक अपलाइन को ऐसा खड़ा कर देना जो अपलाइन ये बोले कि YOGESH YADAV ने हमसे पैसा मांगा और हमने दिया। थ्री कार्डिनल रूल में लिखा था पैसे का लेन देन नहीं करना, नहीं करना मतलब नहीं करना, किसी भी कीमत के ऊपर अपने आप को तैयार करना है, ये वादा है। ये आपकी कॉलर जो है ये ब्लैक नहीं होनी चाहिए मेरे दोस्त, इस पर दाग नहीं लगना चाहिए, ये वादा करना है आपको, लंबा सोचना है। आज आपने डाउनलाइन से पैसा मांग लिया पांच हजार रुपया, डाउनलाइन जिंदगी भर बोलेगा मैंने डायमंड बनाया इसको, साला ये भूखा मर जाता है यदि मैं इसको पांच हजार रुपया नहीं देता तो। मेहनत करके कमाइए, दमदारी से कमाइए। आज आपको ये इंडस्ट्री शान से जीने का मौका देती है। मार्केट के अंदर, बिजनेस के अंदर बॉस है, लॉस है, दुनिया भर की चीजें। यहां पर कहां बॉस है, यहां कहां लॉस है। इस इंडस्ट्री के अंदर अनलिमिटेड स्कोप है आपके पास। फिर मेहनत करिए, दमदारी के साथ करिए, लंबा सोच के करिए। चार दिन के लिए आप इस बिजनेस में नहीं आए, आप इस इंडस्ट्री में टॉप पे जाने के लिए आए हैं, तो लॉन्ग टर्म थिंकिंग रखिए। ये मैंने कोई पॉइंट अपनी जिंदगी से अटैच किया है, आप हर पॉइंट को मेरे साथ अटैच करिए। और एक आदमी बोले कि ये चीज सर आपने यहां लिखी है लेकिन आपने ये नहीं निभाई, मुझे बताना फोन करके अभी इस मीटिंग के बाद। एक एक चीज आपको ध्यान, ध्यान देना है। बिल्डिंग कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास का हमेशा निर्माण करना है। आपकी जिंदगी में जब चीजें आएंगी तो आपका डगमगाएगा आत्मविश्वास, लेकिन आपके आत्मविश्वास को, अंदर के कॉन्फिडेंस को मजबूत बनाना है, कौन है जिम्मेदार उसका? हालात, स्थिति, परिस्थितियों से जो लोग जूझते हैं और हालात और स्थितियां परिस्थितियां जिनको तोड़ती है, वो आदमी लीडर नहीं है। आप सच में लीडर हैं और सच में आप लीडर बनना चाहते हैं तो आज अपने चेहरे पे, अपने मिरर के सामने जाना। मैं बोलता हूं तीस मिनट आप तैयार होने में लगाइए, तैयार होने में, वहां पोर्ट पे बैठना नहीं है मोबाइल लेके। तीस मिनट आप तैयार होने में लगाइए, पैंतालीस मिनट आप तैयार होने में लगाइए, एक घंटा आप तैयार होने में लगाइए। अपने आप को देखिए शीशे के सामने और अपनी तारीफ करिए, हर पल अपनी तारीफ करिए, अपने कॉन्फिडेंस को जगाइए। मैं हूं आने वाले वक्त का शहंशाह, मैं हूं आने वाले वक्त का दमदार लीडर, साला पावरफुल हूं मैं, दमदार हूं मैं, ताकतवर हूं मैं। ईश्वर ने मुझे पंच तत्व से बनाया है और पांचों के पांचों तत्व, जिसके अंदर अग्नि है, जिसके अंदर जल है, जिसके अंदर वायु है, पृथ्वी है, आकाश है, मैं इन पांच तत्वों से बना हूं। मुझमें क्या कमी है? कोई कमी नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद ईश्वर का। मैं अपना निर्माण करूंगा, मैं अपने आप को ताकतवर बनाऊंगा, मैं अपने आप को पावरफुल बनाऊंगा, मैं अपने आप को नेटवर्क मार्केटिंग का बादशाह बनाऊंगा। ये कॉन्फिडेंस कौन देगा? आपको देना है ये कॉन्फिडेंस। ये कॉन्फिडेंस आपका है और इस कॉन्फिडेंस के ऊपर आपका अपना अधिकार है। ये अधिकार कोई नहीं छीनेगा आपसे, लेकिन आपको अपने आप को चुगूराम नहीं बनाना है भाई साहब, आपको दमदार बनाना है। व्यापार है ये, नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में आए हैं हजारों लाखों लोग आपकी बातों को, आपके आत्म कॉन्फिडेंस को, आपके भरोसे को, आपके कमिटमेंट को, आपके जज्बे को, आपके पैशन को देखते हैं। और ये वादा जब आप अपने आप से करते हैं, लोग आप पे ऊपर नेटवर्क बोल रहे हो, नेटवर्क यूं बनता है। लोग बोलते हैं मेरी टीम नहीं बन रही, नेटवर्क यूं बनता है। बॉस, आपका कॉन्फिडेंस टॉप लेवल का होना चाहिए। मार्केट में जा रहे, चेहरे के ऊपर तोते उड़ रहे हैं उसके, हैं, चाल में उसकी में दम नहीं आ रही, हाथ उसके हिल नहीं रहे, मुंह से उसके आवाज नहीं निकल रही, आंखों में प्राण निकले पड़े, गीड़ आई पड़ी है, सांस उसकी किस्तों में जा रही है, हैं, डायमंड बनूंगा मैं, लीडर बनूंगा। काय का लीडर बनेगा? इसी दिन के लिए आया था क्या इस बिजनेस में? आपके कॉन्फिडेंस का निर्माण आपको करना है, कोई दूसरा नहीं आएगा। मैंने अपने कॉन्फिडेंस का निर्माण ईश्वर का ध्यान करके और मेरे अपलाइनों से आशीर्वाद लेकर मैंने अपने कॉन्फिडेंस का निर्माण का जिम्मेदारी मैंने लिया था। और लाइफ टाइम, लाइफ टाइम अंतिम सांस तक आप देखेंगे YOGESH YADAV का कॉन्फिडेंस आज 2024 से दो में भी देखेंगे तो दो में भी वही मिलने वाला है। कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उसका जिम्मेदारी लिया है, वादा किया अपने आप से। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हर टाइम करना है, कंटिन्यूअस पर्सनल ग्रोथ पर आपको ध्यान देना है। बहुत सारे लोग लाख रुपया महीने पे जाएंगे, पर्सनल ग्रोथ का ढक्कन लगा देंगे बंद, पर्सनल ग्रोथ जीरो। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपने ग्रेजुएशन की या आपने बारहवीं क्लास की और आपसे कोई ग्रेजुएशन का क्वेश्चन पूछ ले तो उसको उस क्वेश्चन को आप सोल्व करेंगे? नहीं कर पाएंगे।
गाटर गिनेंगे। तो आपको क्या करना है यहाँ पे? आज आप पचास हज़ार पे पहुँचे हो, आज आपकी टीम पचास लोगों की है, सौ लोगों की है, तो पाँच सौ लोगों की टीम जब बनेगी तो उसकी ग्रोथ तो कर लो। अपने आप पे पैसा कब खर्च करेंगे आप? अपने आप को डेवलप, सब कुछ फ्री में चाहिए, free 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 free. अरे भैया फ्री से व्यक्तिगत विकास नहीं होगा। <clears throat> किताब पढ़िए, सुबह मॉर्निंग में हर एक डायमंड इस पैनल के ऊपर आता है, नहा धो के तैयार होके साढ़े चार बजे मैं सोया हूं, एक घंटा सोया, साढ़े पांच उठा, साढ़े पांच उठ के अंदर गया हूं, बढ़िया नहाया हूं, बढ़िया शावर लिया है, सेविंग वेविंग करके ब्रश व्रश करके फ्रेश व्रेश होके बढ़िया एकदम पूरा चकाचक एकदम आधा घंटा पैंतालीस मिनट में मैं तैयार हुआ। देखो आप कितना स्मार्ट लग रहा हूं, बढ़िया है ना, और मस्त। उसके बाद अपनी ज़िम्मेदारी है, अपना डेवलपमेंट कौन करेगा, अपने को करना है, यह हैबिट है। यहां पर एकदम लटकने से काम नहीं चलेगा मेरे दोस्त। हर पल मानसिक स्तर को डेवलप करना है, लगातार कंटिन्यू करना है। ट्रेनिंग हो, मीटिंग हो, वर्कशॉप हो, जहां भी किताबें पढ़ने की बात आती है, डायरी लीजिए मोटी सारी, सुबह रोज इस पैनल पे बैठिए, जो लीडर बता रहा है लिखिए बाकायदा उन पॉइंटों को, पॉइंटों को लिखिए। अभी बहुत सारे लोग ना चार पाई पे लेट के यूं लगा के बोला हाँ योगेश जी बताओ, है ना, वो ऐसे सुन रहा है, वो बनेगा डायमंड। डायरी पेन पे लिखना चाहिए था ये बात बैठ के। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, वादा करिए कि मैं आज से संकल्प लेता हूं, हर दिन मैं अपना डेवलपमेंट करूंगा, और ये डेवलपमेंट का ज़िम्मेदारी आपका खुद का है। और लास्ट टाइम, लास्ट में टाइम मैनेजमेंट एंड मेंटरशिप, आपको हमेशा समय का प्रबंधन करना है। समय बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत स्पीड से जा रहा है, यह समय लौट कर नहीं आएगा। इसके अंदर जल्दी करिए, तेज करिए। मार्केट बहुत तेजी से बदल रहा है मेरे दोस्त, समय बहुत तेजी से बदल रहा है, इंटरनेट का जमाना आ गया है, वो धीरे धीरे खरगोश वाली कहानी मत चलिए। यहाँ पर जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है। सिर्फ यही से काम नहीं चलेगा, जगना है तो आप पिछले 12 घंटे में जग कर आपने कौन कौन सा काम किया, पिछले 24 घंटे में एक दिन गया, ये जितनी बातें मैंने बताई आप अपने डेवलपमेंट में लीडरशिप के लिए पिछले 24 घंटे में इन टॉपिकों पर आपने क्या किया, यदि पता चला कुछ नहीं किया तो मेरे दोस्त आने वाले टाइम में भी फिर कुछ नहीं होगा, ये समझ लो। रोज आपको इन टॉपिकों के ऊपर दमदारी के साथ एक एक टॉपिक पे अपने आप को काम करना है। और लगातार एक बात और बोलना चाहता हूं, मेंटरशिप, आपकी जिंदगी में आपका मेंटर नहीं है, आप धोखा खाएंगे ही खाएंगे, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। जल्दी से जल्दी आप अपनी किसी एक मेंटरशिप में जाइए, दमदार मेंटरशिप में जाइए, और उस मेंटर को यह पता होना चाहिए कि मैं आपकी मेंटरशिप में हूं। बहुत सारे लोग इस मेंटरशिप के ऊपर मैं स्पेशल अलग से ट्रेनिंग लेके आऊंगा, मागुर जी मेंटरशिप के ऊपर एक टॉपिक मुझे दीजिएगा, और उसके बाद एक डेढ़ घंटे में इसका भी बढ़िया सा ऑपरेशन करेंगे मार्गदर्शन का। बहुत सारे बोलते हैं गुरु जी आप मेरे मेंटर हो, मेंटर हो, एक एक महीने से बात नहीं करी है मेंटर से, ऐसे आप आदमी को मेंटर मान के बैठा है।
जो अनाड़ी है एक नंबर का, जो मन करता है वो काम करता है, जो मेरा मन करेगा वो मैं करूँगा और मैं आपके मार्गदर्शन में हूँ, तो भाई वो आदमी भी आपसे डरेगा। अनाड़ी आदमी को मेंटर भी बोलता है भाई तू दूसरी जगह जा, कहीं मेरे चक्कर में मत पड़, साला खुद भी मरेगा मुझे भी मारेगा। बोलने को बोल रहा है मैं इसकी मेंटरशिप में हूँ, काम एक भी करता नहीं है मेंटरशिप में रह के। लाइफ टाइम याद रखिए, टॉप लेवल के ऊपर जाना है। पांडव पाँच थे, भगवान श्री कृष्ण की मेंटरशिप में थे, सारा खेल रच दिया, देखो कितना टॉप लेवल का काम हुआ, बताओ हुआ कि नहीं हुआ। तो मेंटरशिप का बहुत बड़ा रोल है, स्पेशल अलग बातें करूँगा। तो दोस्तों ये कुछ बातें थी एक घंटे के लिए, मैंने ये पॉइंट तो अभी मैं और 200 पॉइंट लिख दूँगा, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट बात थी एक घंटे के लिए। एक घंटे का मेरे को टाइम मिला था और एक घंटा नेट मुझे हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने देखा है ये सारी चीजें मैंने देखी, विचार की, इनका मैंने वादा किया और मैं दोबारा आपको वादा करता हूँ महागुरु जी, आने वाले अगले 20 सालों में ये जितने पॉइंट मैंने बताए हैं इन पॉइंटों के ऊपर मैं लगातार चलूँगा, दमदारी से इनको फॉलो करूँगा और आने वाले टाइम में नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री की सबसे पावरफुल टीम YOGESH YADAV बनाकर दिखाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद महागुरु जी, दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। डर पर अपनी ऊर्जा बर्बाद मत करिए, विश्वास करने में, सीखने, बढ़ाने में और अपनी ऊर्जा का उपयोग करिए। डर पर अपनी ऊर्जा बर्बाद नहीं करनी है, विश्वास करने में, सीखने, बनाने और आगे बढ़ने में अपनी ऊर्जा का उपयोग करें। इसके साथ चार इंपॉर्टेंट पॉइंट और बताए हैं। आपका दिन, आपका हर दिन, आपकी दिनचर्या बहुत बढ़िया हो सकती है। मैं अपने दिन का लगातार कंटिन्यू उसकी कृतज्ञता और कार्य में लगाता हूँ। हर दिन की शुरुआत क्या जब भी आपकी हो, उस दिन में दो काम करना है। हर पल के लिए परमपिता परमेश्वर का धन्यवाद दीजिए और दमदारी से कार्य करिए। कार्य है जो आपको आगे लेके जाएगा। जो लोग आपको पसंद नहीं करते उनसे सहमत रहें। मतलब क्या है, ये क्या कहना चाह रहा हूँ मैं यहाँ पर, आपको अलग-अलग टाइप के लोग मिलेंगे। जरूरी नहीं है कि आप हर बंदे से सहमत होंगे या आपसे हर आदमी सहमत रहेगा, लेकिन आपको उनसे सहमत रहना है। ज्यादातर लोग खुद को पसंद नहीं करते। इस दुनिया में जो लोग खुद को पसंद नहीं कर रहा वो आपको पसंद कैसे करेगा भैया? बात समझना मैं क्या कह रहा हूँ यहाँ पर। जो लोग आपको पसंद नहीं करते या आपको उल्टा सीधा बोलते हैं या आपको कुछ गलत बोलते हैं तो उनसे नाराज मत होइए, क्योंकि इस धरती पे ज्यादातर लोग खुद को ही पसंद नहीं करते। जब खुद को ही कोई पसंद नहीं कर रहा तो तुमको पसंद कैसे करेगा? तो आप उन लोगों से सहमत रहिए। हर पल उनको एक ही बात बोलिए, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना है। आप जिस परिवार से आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ मैं आपको, आप जिस परिवार से आते हैं उससे अधिक महत्वपूर्ण वह परिवार है जिसे आप बनाते हैं। आज आप किस परिवार से हैं इससे फर्क नहीं पड़ रहा। आने वाले वक्त में आप अपने नेटवर्क का किस तरह का परिवार आप बना रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो आपकी जिंदगी को बदलेगा। वो परिवार जो नेटवर्क का परिवार है, वो परिवार जो इस इंडस्ट्री के अंदर बनाने वाले हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
कई लोग परिवार को लेके ही दुखी रहते हैं। मेरे परिवार में काश मेरा भाई पवन जी जैसा होता, मेरा पिताजी काश उस जैसा ग्रेवाल साहब जैसा होता, मेरा गुरुजी काश श्री देवेंद्र शर्मा साहब होता जैसा होता, मेरा महागुरु जी श्री सुनील लाभ साहब जैसा होता। अरे मेरे दोस्त, जो दुनिया बनाने वाले हो वो इंपॉर्टेंट है। आपका जन्म कहाँ हुआ है, किस परिवार में हुआ है, किस गांव में हुआ है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आप आने वाले वक्त में अपना नेटवर्क का जो परिवार।